हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari channel पे। मैं श्रेयांश कोठारी दोस्तों लेके आया हूं आप लोगों के लिए SP Bakshi book, और बुक का नाम है दोस्तों objective general English. Objective general English के अंदर passive voice हम पढ़ रहे हैं। passive voice सेकेंड Chapter है, आगे बढ़ाते हैं इस एक्सरसाइज को। दोस्तों यहाँ पे टेंथ नंबर रूल पे आ गए हम लोग। द कह रहा है कि ये जो let, bid, make, help, feel, see, watch, hear, दोस्तों ये सारी जो लाइन है ना, ये अच्छे से आप याद कर लीजिए, बाय हार्ट कर लीजिए। स्पेसिफिकली let को, मेक को, हेल्प को, ये तीन चीजें तो बहुत ज्यादा जरूरी है याद रखनी। क्यों? Are used with direct infinitive without to, इसको हम बेयर इन्फिनेटिव भी कहते हैं। बेयर इन्फिनेटिव का मतलब है कि हमने यहाँ पे इन्फिनेटिव, हमने यहाँ पे टू का प्रयोग नहीं किया, यानी बिना किसी टू के हम इसे एक्टिव वाले वाक्य में यूज लेते हैं। लेकिन in passive voice these verbs are used with to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। जब इनका पैसिव बनाया जाता है तो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो ये वर्ब्स याद करने पड़ेंगे आपको, इन वर्ब्स का जब भी आएगा। और ध्यान से देखिए दोस्तों, ये जितने भी हैं ये इन्फिनेटिव के साथ आएंगे, इसका मतलब इन्फिनेटिव के बिना आएंगे, मतलब यहाँ पे दो वर्ब आएंगी। एक ये वर्ब आएंगी जो सेंटेंस की मेन वर्ब है, और एक और वर्ब आएगी जो एक्चुअली इन्फिनेटिव के फॉर्म में है। चलिए passive voice में ध्यान रखना है, इनका टू लगाना है, पहली बात। दूसरी, let is an exception, let is followed by direct infinitive in both active and passive. Let को छोड़ दिया जाए क्योंकि लेट का प्रयोग बिना इन्फिनेटिव, बिना टू के इन्फिनेटिव लगाना है, भले ही एक्टिव हो या पैसिव हो। तो ये बेसिक जो थ्योरी पार्ट था वो बहुत अच्छे से आपको क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। थ्योरी क्लियर होगी तो प्रैक्टिकल और अच्छे से क्लियर होगा। कीपिंग इन माइंड, ये हमेशा ध्यान रखें दोस्तों, थ्योरी क्लियर होगी तो प्रैक्टिकल क्लियर होगा। मुझे रूल नहीं पता होगा तो मैं कैसे बताऊंगा कि एरर कहां है, सेंटेंस में क्या करना है। सो बेसिकली थ्योरी को स्ट्रॉन्ग करना जरूरी है। चलिए लिए चलता हूं। आई बेड हिम गो, मैंने उसे जाने को कहा, ऑफर किया, मैंने उसको कहा कि भैया चले जाओ। तो यहां पे ध्यान से देखेगा, ऑब्जेक्ट है हिम तो उसका ही बन जाएगा। बेड we to है, बिड का सेकंड फॉर्म है बेड, तो वर्ब की सेकंड फॉर्म को वापस हमें थर्ड फॉर्म और पैसिव में कन्वर्ट करना है, वॉज बिडन हो जाएगा। इसने क्लियर लिखा था कि जब भी इनका प्रयोग पैसिव में आप करो, टू प्लस वर्ब लगाना पड़ेगा और टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है। So he was bidden to go. बात समझ आ गई होगी आपको। ऐसा एक और सेंटेंस लेते हैं, I have made her sing a song. ध्यान रहे दोस्तों, आपको टेंस नहीं बदलना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर टेंस नहीं बदलना है, प्रेजेंट परफेक्ट का प्रेजेंट परफेक्ट में रहेगा। That means यहां पे ध्यान से देखेगा, बहुत गौर से देखेगा, ये सब्जेक्ट है मेरा, ये ऑब्जेक्ट है मेरा, ये ऑब्जेक्ट इधर आ गया, ये सब्जेक्ट इधर, सॉरी सब्जेक्ट नहीं है, हटा दिया हमने, जरूरत नहीं है। मेड को कर दिया हमने हैज बीन मेड, क्यों? क्योंकि यहां पे have made था और उसके बाद यहां पे टू गायब था, यहां टू लगा दिया। तो अगर सारी बातों को समझें, so I have made her sing a song का क्या बन जाएगा, she has been made to sing a song. उसको गाना करने के लिए प्रेरित किया गया, उसको गाना गवाया गया। क्वेश्चन थर्ड देखते हैं जिसमें लेट का प्रयोग किया गया। She let me गो, उसने मुझे जाने दिया। मी का तो बन जाएगा आई, लेट पास्ट में है क्योंकि शी अगर प्रेजेंट में होता, हमें कैसे पता चले पास्ट में है, तो अगर ये प्रेजेंट में होता तो शी के साथ लेट्स में एस लगता जो कि नहीं लगा हुआ है। So I was let go by her. अगर आपने नोटिस किया हो तो आपको पता चला होगा यहां टू लगाया, यहां टू लगाया, यहां टू नहीं लगाया, ना एक्टिव ना पैसिव में। सीधा लिए चलता हूं मैं आपको दी दोस्तों क्वेश्चंस पे, जो हमारी एक्सरसाइज है और रूल नंबर टेन को हमें देखना है। ध्यान से देखिएगा, एक एक छोटी छोटी चीज मैं आपको बहुत क्लियरली खोल के बता रहा हूं। I made him write a letter, ध्यान से देखेगा, आई सब्जेक्ट है, मेड वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है और ये हमारा इन्फिनेटिव वाला पार्ट है। तो ऑब्जेक्ट से शुरू करते हैं हम, ही मेड पास्ट में है तो वॉज मेड। चूंकि पैसिव में हमें टू प्लस we one लगाना है, क्या दोस्तों, तो मेरी बात बहुत क्लियरली समझ में आएगी। He was made to write a letter. क्या ये क्लियरली आपको बात समझ आई दोस्तों? कोई भी चीज अगर आपको समझ आ रही है, नहीं आ रही है, कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों अगर आपको पढ़ाना मेरा बहुत अच्छा लग रहा है वो भी कमेंट बॉक्स में करिए। उसका एक बहुत सिंपल सा रीजन दोस्तों, आपको पढ़ाना अच्छा लगा वो अगर मुझे बताया, मेरा उत्साह दुगना हो जाएगा। मैं डबल खून के साथ, डबल स्पीड के साथ पढ़ाऊंगा कि यार जब स्टूडेंट्स को पढ़ना अच्छा लग रहा है तो क्यों ना और अच्छे से पढ़ाया जाए। मैं कॉन्फिडेंस हूं कि मुझे पढ़ाना अच्छा आता है, बट स्टिल आपका फीडबैक डेफिनेटली हेल्प करता है। कोई डाउट हो, किसी प्रश्न में कोई कोई क्वेश्चन रह गया हो, वो भी आप कमेंट बॉक्स में टाइप करें, हम उसका भी सोल्यूशन जरूर देंगे आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सेकंड नंबर पे देखते हैं। She let me stay in her house. ध्यान से देखेगा, लेट आया है, मी आया है बिना टू के, मी मेरा एक्चुअल सब्जेक्ट बन जाएगा। आई, लेट पास्ट में है जैसा पहले भी हमने देखा, I was let, ठीक है ना, क्या चीज के लिए, स्टे इन हर होम।
अब ध्यान से देखेगा, यहां पे इच्छा हो तो बाय हर लगाओ, नहीं लगाओ क्योंकि उसका रूम है, अंडरस्टूड है, उसने ही कहा होगा, कोई और कहता तो फिर हम बाय हर फादर या ऐसा कुछ लगाते। यहां बाय हर की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, नहीं है इसलिए हमने लगाया नहीं है। रीजन आपको पता है, पहले वाली एक्सरसाइजेज आप रेगुलर देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, she made me leave the room. तो ध्यान से देखेंगे, यहां आई से शुरू करेंगे, I was bidden. Bade का मतलब बता दूं आपको, ऑफर, कहा, बोला। I was bidden. आगे देखिएगा, टू लीव द रूम. आपकी इच्छा बाय हर लगाओ, आपकी इच्छा मत लगाओ, ये बेसिक है जो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आगे बढ़ते हुए थोड़ा सा और, question number four, they heard her sing a song. ध्यान से देखेगा, हर सिंग अ सॉन्ग का क्या मतलब बनेगा। हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, हर, तो उसका बन जाएगा she. By them आपकी इच्छा, लगाना मत लगाना। शी अब हर्ड, ध्यान से देखेगा, वॉज हर्ड, क्यों दोस्तों, पैसिव बनाया हमने। Heard what, to sing a song. ध्यान रहे इसमें टू भूलना मत, यहां पे टू नहीं आया है, लेकिन जब पैसिव करेंगे टू जरूर आएगा। So she was heard to sing a song by them, आपकी इच्छा अंडरस्टूड है, लगाओ नहीं लगाओ, इनडेफिनेट है। ये सारी चीजें बता दूं दोस्तों आपको। साथ में एक चीज और, Telegram पे भी हम वहां पे प्रेजेंट हैं, अवेलेबल हैं। आपको कोई डाउट लगता है, कोई चीज लगती है, आपको डेटा बहुत सारा चाहिए, उसमें रेगुलरली डेटा अपडेट होता रहता है। तो Telegram पे Digital Tyari को सर्च करें और जरूर सब्सक्राइब करें, एक बात। दूसरा दोस्तों, अगर आपको लगता है कोई डाउट रह गई है, कोई अभी भी चीजें पूछनी है, आप हमसे पर्सनल कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, तो Digital Tyari के नंबर मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। जरूर आप चाहें इसका स्क्रीनशॉट अपने पास रखें। आप व्हाट्सएप पे हम इसमें हमेशा अवेलेबल रहते हैं, आप कोई क्वेरी करते हैं हम उसका जरूर आंसर देंगे। कोई डाउट होगा, हो सकता है देर सवेर थोड़ा आगे पीछे लेट कर दें, लेकिन आंसर जरूर मैं सबको देता हूं डेफिनेटली। तो यहाँ पे ये नंबर मैंने आपको नोट करवा दिया है। आखिरी क्वेश्चन पे आ जाते हैं, last question, I saw him go. ध्यान से देखेगा, I saw him go, तो ही वॉज सीन, सीन के साथ क्या आएगा दोस्तों, टू। बाय मी लगाओ, बाय मी ना लगाओ, आपकी इच्छा। सो यहां पे हमने देखा एक और अध्याय, एक और नया नियम Voice को लेके। इसी तरीके से बने रहिए Digital Tyari पे। Thank you.